नमस्कार, आप देख रहे हैं National Voice, आपके साथ मैं हूं शुभ्रा सुमन। ब्यूरोक्रेसी में अधिकारों को लेकर बवाल होता रहता है। आईएएस और आईपीएस अक्सर कई मुद्दों पर आमने-सामने दिखाई देते हैं, लेकिन आदित्यनाथ सरकार के एक फैसले ने इनके बीच मतभेद की खाई को और गहरा कर दिया है। आदित्यनाथ सरकार ने फैसला किया था कि एसएसपी जिलों में दारोगा की तैनाती DM की सलाह से करेंगे। इसके बाद DM और SSP के बीच में तनातनी के कई मामले सामने आए। अब ताजा मामला आपको बताते हैं गाजियाबाद का है, जहां पर SSP वैभव कृष्ण और DM रितु माहेश्वरी के बीच विवाद बढ़ गया। विवाद इतना बढ़ा कि मामला लखनऊ तक पहुंच गया। रितु माहेश्वरी ने थानाध्यक्षों की तैनाती को लेकर SSP वैभव कृष्ण को एक पत्र लिखते हुए पूछा कि उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों न की जाए। इसके बाद SSP वैभव कृष्ण DM के इस रवैये से नाराज होकर प्रमुख सचिव गृह अरविंद कुमार को एक पत्र उन्होंने लिखा, जिसमें उन्होंने DM की कार्यशैली पर नाराजगी जताते हुए कह दिया कि वो उनके साथ काम नहीं कर सकते। तो क्या योगी सरकार का फैसला अब विवादों का कारण बनता जा रहा है? सवाल ये भी है कि DM और SSP जब letter War में उलझ रहेंगे तो जिले का काम कैसे होगा? इसी पर हम करेंगे चर्चा। और इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ श्रीधर पाठक जुड़ गए हैं, पूर्व आईपीएस हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। अब से कुछ देर में हरदेव सिंह हमारे साथ जुड़ेंगे, जो कि प्रशासनिक अधिकारी रह चुके हैं, और साथ ही राजेंद्र कुमार हमारे साथ हैं स्टूडियो में, हमारे वरिष्ठ सहयोगी। आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले श्रीधर पाठक जी, हम आज जो ये रिफ्ट देख रहे हैं, जो letter War देख रहे हैं, योगी सरकार के एक फैसले ने क्या इस तरह के विवादों को हवा दी और उसी का नतीजा है कि फिर से एक बार एक जगह पर नहीं बल्कि कई जगहों पर ऐसी स्थिति बनाई है जहां पर अधिकारी आपस में भिड़ रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल सही कह रही हैं।
हम्म।
इस तरह का फैसला सरकार को लेना नहीं चाहिए था और इसकी काफ़ी आलोचना होने के बाद उस पत्र को वापस लेने की बात हवा में आई थी। पता नहीं वापस हुआ या नहीं हुआ, लेकिन इस तरह का एक पत्र पहले 2001 में जारी हुआ था कि किसी भी उप निरीक्षक को थानाध्यक्ष बनाने के पहले जिलाधिकारी की लिखित सहमति प्राप्त कर ली जाए, उनका लिखित अनुमोदन प्राप्त कर लिया जाए।
हम्म।
उस पत्र का अनुपालन न तो किसी एसपी ने किया, न किसी DM ने उस पर जोर दिया, न सरकार ने दोबारा उसको पूछा।
हम्म।
लेकिन 2009 में यही पत्र दोबारा दोहराया गया। तो इसको दोबारा दोहराने की कोई आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि इसका पालन न तो कोई आईपीएस अफसर करता है, न कोई आईएएस अफसर इसके बारे में पूछताछ करता है।
हम्म।
अब ये नई सरकार के आने के बाद ये चीज़ फिर से चालू हुई। तो इसने अधिकारियों के बीच में रिफ्ट तब पैदा किया जब नोएडा के DM ने तत्कालीन SSP के उस पत्र को वापस कर दिया था।
हम्म।
उन्होंने बिल्कुल सही वापस किया था, क्योंकि आदेश जारी हो चुका था और उस आदेश का पालन हो गया था, थानाध्यक्षों ने अपनी जगह काम शुरू कर दिया था। लेकिन सरकार भारी मात्रा में कंफ्यूज है और भ्रम की स्थिति में है, क्योंकि किसी उपनिरीक्षक को थानाध्यक्ष बनाना और निरीक्षक स्तर के अधिकारी को स्टेशन हाउस ऑफिसर बनाना दोनों दो चीज़ें हैं।
हम्म।
दोनों एक ही अधिकार का उपयोग करते हैं और दोनों सीआरपीसी के तहत प्राप्त अधिकारों का उपयोग करते हैं। दोनों के रैंक में अंतर है, दोनों की पेंशन में अंतर है, दोनों की पे स्केल में अंतर है और अन्य चीज़ों में भी अंतर है और उनके स्टार्स में अंतर है। तो वो था, केवल थानाध्यक्ष की बात नहीं है। जहाँ तक इंस्पेक्टर की बात है, अगर इंस्पेक्टर है तो उसके लिए इन्हें संबंधित जिलाधिकारी का अनुमोदन प्राप्त करना है कि नहीं करना है, इस बारे में सरकार को पहले स्वयं क्लियर हो जाना चाहिए, क्योंकि एक बार जिलाधिकारी द्वारा अनुमोदन दे दिए जाने के बाद किसी भी हालत में बिना विभागीय कार्रवाई के उस अधिकारी को रिवर्ट नहीं किया जा सकता है और अगर उसको रिवर्ट किया जाएगा तो वो उस मामले में हाई कोर्ट में जाएगा, उसमें सरकार की बड़ी तुक्कम फजीहत होगी और उसके बाद बाद में सरकार ये ना कहे कि कानून व्यवस्था गड़बड़ हो रही है और थानाध्यक्षों को हटाया नहीं जा रहा, फिर कोई भी थानाध्यक्षों को हटा नहीं सकता है।
ठीक। हम्म। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही अहम बात है सर, जो आपने भी कही कि ये फैसला कोई नया नहीं है, ये फैसला इस तरह का लेटर पहले भी जारी हुआ था और उसे दोहराया गया फिर से एक बार, जिस पर तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं। लेकिन मैं आपसे समझना चाहूंगी कि जो अधिकारी हैं, गाजियाबाद में जो मामला सामने आया और जिस तरह से लेटर्स का एक्सचेंज शुरू हो गया और एक दूसरे पर प्रत्यारोप किए गए और उससे जाहिर है काम प्रभावित हुआ, तो जो अधिकारी हैं वो कितने जिम्मेदार होते हैं इसके लिए? उनका जो रवैया है, जो उनका एटीट्यूड है, वो किस तरह का हो? क्या वो अगर चाह लें तो इस तरह के विवादों को रोक नहीं सकते?
हाँ बिल्कुल, रोकने की बात ही नहीं है, ये इस तरह के विवाद पैदा ही ना हो।
हम्म। हम्म।
अब जैसे गाजियाबाद का मामला है, उसमें एसपी ने उनसे अनुमोदन मांगा, नहीं मांगा, बातचीत हुई नहीं हुई, कंसल्टेशन हुआ नहीं हुआ। पुलिस रेगुलेशन में प्राविधान है कि जिलाधिकारी से कंसल्टेशन कर लिया जाना चाहिए। बड़ी अच्छी बात है और बड़ा अच्छा प्राविधान है, क्योंकि किसी भी उपनिरीक्षक को थानाध्यक्ष बनाने के लिए एसपी तरह तरह की बातों को ध्यान में रखता है। वहाँ की राजनीति, वहाँ की इकोनॉमी, वहाँ के लोगों का चरित्र और वहाँ के लोगों का प्रभाव, राजनीतिक दल का प्रभाव, कई चीज़ों को वो ध्यान में रखता है। तो ऐसी हालत में DM से कंसल्टेशन कर लेना हमेशा विभाग के हित में होता है और लोक व्यवस्था के हित में होता है, जनपद के हित में होता है, सरकार के हित में होता है। लेकिन अगर इसमें लिखा पढ़ी शुरू हो जाए तो ये बहुत ही खराब बात है। जैसे कि बार बार अखबारों में ये बात आ रही, भाई जिलाधिकारी ने ये चिट्ठी भेजी कि क्यों ना आपके विरुद्ध कार्रवाई की जाए। क्या कार्रवाई की जाए, कहीं लिखा है क्या?
हम्म। ठीक।
राजेंद्र जी, दो बातें हैं यहाँ पर। एक तो उन अधिकारियों की भी जिम्मेदारी बनती है जिनके बारे में हम बार-बार बात कर रहे हैं, letter War तक शुरू कर दिया गया, काम इससे प्रभावित हुआ, एक मैसेज जा रहा है कि रिफ्ट है और वो रिफ्ट खत्म नहीं हो रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। और दूसरा, सरकार की जिम्मेदारी, सरकार की भी जिम्मेदारी बनती है कि इस तरह के फैसलों को लेने से पहले या फिर व्यवस्थाओं को फिर से एक बार लागू करने का ऐलान करने से पहले वो सोचे कि ज़मीनी तौर पर क्या ये लागू हो सकता है, क्या ये व्यवहारिक है, कितनी जिम्मेदार सरकार और कितने जिम्मेदार अधिकारी।
शुभ्रा जी, दो बात मैं स्पष्ट कर दूं। पहले मैं थोड़ा सा विस्तार से बता दूं कि ये कोई नई बात नहीं है। पुलिस रेगुलेशन एक्ट 1861 में ये लिखा हुआ है कि थाना अध्यक्षों या कोतवाली इंचार्ज की जो भी तैनाती होगी वो एसपी, SSP, DM की रजामंदी से करेंगे।
हम्म।
इस सरकार में ये हुआ कि ये व्यवस्था गड़बड़ाई क्यों?
आइए आइए।
क्योंकि 9 मई को, पिछली 9 मई को प्रमुख सचिव गृह ने एक आदेश जारी किया कि साहब रजामंदी नहीं, लिखित सहमत होगी, DM की लिखित सहमत होगी, तब थाना अध्यक्षों की और तैनाती की जाएगी या उनका तबादला किया जाएगा।
हम्म। हम्म। ठीक है।
इस चीज़ का विरोध आईपीएस ने किया कि साहब ये आईएएस हावी हो रहा है, आईएएस तंत्र हावी हो रहा है आईपीएस तंत्र पर, लिखित अनुमति की कहीं कोई ज़रूरत नहीं है। तब सरकार ने कहा कि साहब 2001 में और 2009 में ऐसा ही एक आदेश जारी हुआ था।
हम्म।
जब विवाद बढ़ा तो ये 24 मई को सरकार ने लिखित वाली जो आदेश दिया था उसको हटा लिया और ये कहा कि साहब आपसी सहमत से होनी चाहिए। अब आते हैं गाजियाबाद के विवाद पर जो अभी ताज़ा हुआ है।
हम्म।
गाजियाबाद के DM और SSP दोनों ही बहुत काबिल अधिकारी हैं, आईएएस के और आईपीएस के। रिफ्ट ये है कि साहब वो उन्होंने कहा कि हमारी हमारा आपस में तालमेल ठीक नहीं, तो तालमेल ये ठीक नहीं है तो ये DM की जिम्मेदारी होती है कि वो SSP से अपना तालमेल ठीक करे। अगर SSP कोई अनुचित हरकत कर रहे हैं, बिल्कुल आदेश नहीं मान रहे हैं, आपकी बैठक में नहीं आ रहे हैं, तब तो आप इस तरह की चिट्ठी लिखिए या आ, आगे तक बात ले जाइए। पर ये ये वाला मामला आगे तक आ गया। अब शासन को उन्होंने भी लिख दिया चिट्ठी कि DM ने कि साहब हम इनके साथ काम नहीं करना चाहते, और SSP ने भी लिख दिया कि साहब हम इनके साथ काम नहीं करना चाहते। ये आईएएस वर्सेस आईपीएस का ईगो है और कोई ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
सरकार के स्पष्ट आदेश हैं कि आपसी रजामंदी के तहत जो पुलिस रेगुलेशन एक्ट में है, थाना अध्यक्षों की तैनाती और तबादले होंगे।
बिल्कुल, और सवाल फिर ये उठता है ना कि आखिर जनता कब तक इसे देखती रहे और कब तक ये रिफ्ट बरकरार रहे।
ये यहाँ यहाँ जनता की बात यहाँ
ईगो क्लैश अगर है, ईगो क्लैश अगर है तो जाहिर है कि उससे कई काम प्रभावित हो रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल प्रभाव
एक संदेश जा रहा है कि सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है प्रशासन में, पुलिस में, और अगर जो सामन, समन्वय की हम बात करते हैं, कोऑर्डिनेशन की बात करते हैं, वही अधिकारियों के बीच नहीं है, तो कैसे भरोसा करे जनता सरकार पर, प्रशासन पर, पुलिस पर। आ, हमारे साथ जुड़ गए हैं हरदेव सिंह, पूर्व प्रशासनिक अधिकारी हैं। हरदेव सिंह जी, ये सिर्फ उस फैसले की बात है जिसकी बार-बार हम बात कर रहे हैं। एक लेटर जो कि पहले भी लिखा गया था, बाद में भी लिखा गया, कहा गया कि अनुमति लेनी होगी DM साहब की, सिर्फ उस चीज की बात है या फिर एक ईगो क्लैश भी है? ईगो क्लैश भी है। गाजियाबाद का ही मसला ले लीजिए, ये कह देना कि हम एक दूसरे के साथ काम नहीं करेंगे, आखिर ये कौन सा रवैया है?
देखिए, ये जो थानाध्यक्षों की तैनाती या इंस्पेक्टर्स की तैनाती का मामला है और DM और SSP की रजामंदी की बात है, ये बड़ा पुराना आदेश है।
हम्म।
पहले लिखित लिया जाता था, फिर मौखिक एक कंसिडरेशन दोनों के बीच था, एक सामंजस्य था कि नियुक्ति के पहले SSP, एसपी, DM से बात कर लेते थे और उसमें कोई किसी तरह का क्लैश भी नहीं होता था। जिलों में जैसा हमने देखा कि कभी ऐसी स्थितियाँ पैदा नहीं हुई। इधर लगभग दो तीन महीने से जो स्थितियाँ पैदा हो गई हैं और शासन के आदेशों से भी जो कुछ गतिविधियाँ और ज़्यादा तेज हुई आईएएस और आईपीएस एसोसिएशन के बीच, ये मुख्यतया एक्चुअली केवल अहम का मुद्दा है, एक ईगो क्लैश जिसे कहते हैं।
हम्म।
और अगर जनपद पर तैनात इतने बड़े अधिकारियों के बीच DM हेड माना जाता है एडमिनिस्ट्रेशन का, एसपी SSP पुलिस विभाग के सर्वोच्च अधिकारी हैं वहाँ के ज़िले के, और उनके बीच अगर तालमेल अच्छा नहीं होता तो मैसेज बड़ा ख़राब जाता है। अगर लिखा पढ़ी की नौबत आ गई या ये नौबत आ गई कि हम एक दूसरे के साथ काम नहीं करना चाहते, तो शासन को तत्काल तुरंत माने कोई ना कोई कार्रवाई कर देनी चाहिए या तो हटाए जाएं। और इस तरह की ऐसी स्थिति क्यों पैदा हो रही है जनपदों में, ये समझ समझ से परे है।
हम्म।
आपसी तालमेल गड़बड़ है, आपसी संबंध गड़बड़ हैं। DM SSP साथ साथ घूमा करते थे जनपदों में, जहां निकलना हुआ शहरों में, और विशेषकर
लेकिन सर वही मैं समझना चाह रही हूँ कि पिछले दो तीन महीनों का आपने जिक्र किया, उसमें ऐसा क्या बदल गया कि ईगो क्लैश होने लगा?
ये मेरे ख्याल से बस अहम का मुद्दा बना हुआ है, एक दूसरे से बड़े समझने वाला या अपने विभाग में हम किसी को दूसरे को दखल नहीं देने देंगे, ये मुद्दा ज़्यादा समझ में आ रहा है। एक दखल देना चाहता है, एक दखल देने के विरोध में है, ये ज़्यादा मामला बढ़ रहा है।
इससे ये लग रहा है कि मेरे अधिकार छोटे किए जा रहे हैं।
और ये जब लिखा पढ़ी में आता है, देखिए होता क्या है, मान लीजिए किसी तरह का मनमुटाव है तो DM या SSP बड़े आराम से चाय पर बैठ के इसको निपटा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ, इसको
अब माने ये दिलों में ये व्यवस्था होती है, शहरों में ये व्यवस्था होती है कि DM SSP हमेशा एसपी SSP मिला करते हैं, बैठते हैं, एक दूसरे के पास बैठे, कभी उनके यहाँ चले गए, कभी वो उनके यहाँ घर पर आ जाते हैं।
ठीक है।
हम लोग सप्ताह में एक दिन मिलने का कार्यक्रम बनाया करते थे। तो ये कहीं ना कहीं इसमें अब दुराव आ गया है, दूरी बनती जा रही है। और ये दूरी जहाँ प्रशासन एक यूनिटी है, जहाँ प्रशासन एक यूनिटी कहा जाता है, और यूनिटी के लिए एक्चुअली जनपद में एसपी, SSP और DM, इनकी यूनिटी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि crime control, law and order control और अदरवाइज भी एक सामंजस्य बनाने के लिए इन दोनों के बीच आपसी तालमेल बहुत अच्छा होना चाहिए, आपसी संबंध अच्छा होना चाहिए।
ये हाँ, हाँ, बिल्कुल। लेकिन अगर पहले तालमेल ज्यादा था सर, सर अगर पहले तालमेल, क्योंकि जनता जो है वो बड़े ही आसान लफ्जों में इसे समझना चाह रही है कि वो क्या, क्या ये हो रहा है प्रशासन और पुलिस के अंदर, उसे टेक्निकलिटीज नहीं पता है, उन्हें उसे बहुत सारे नियम नहीं पता है। अगर पहले तालमेल था तो मैं आपसे बड़े ही आसान लफ्जों में समझना चाह रही हूँ, अब क्या हो गया ऐसा? क्या इसे व्यवस्था की खामी के तौर पर हम नहीं देखे? अगर पहले ईगो क्लैश नहीं हो रहा था, अब उन लोगों को ये लग रहा है कि हमारे अधिकार जो हैं दूसरों को दिए जा रहे हैं, या फिर किसी को लग रहा है कि मैं हावी हो सकता हूं, तो क्या ये व्यवस्था की खामी के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए?
बिल्कुल व्यवस्था की खामी है, इसमें तत्काल कोई न कोई ऐसा कदम उठाना चाहिए जहां इन चीज़ों को समाप्त किया जाए, और बहुत सामंजस्य बहुत ज़रूरी है।
हाँ।
और किसी का, किसी भी अधिकारी के का व्यक्तिगत अहम कोई महत्व नहीं रखता।
हम्म।
जनता के बीच ऐसा संदेश कभी नहीं जाना चाहिए। प्रशासन एक होने का संदेश जनता के बीच जाना चाहिए। और अगर कहीं ये मुद्दे आ रहे हैं DM S S P, S P, S S P के बीच, तो ये बहुत खराब परंपरा है। ये बिल्कुल व्यवस्था को गड़बड़ बनाएगा और केवल DM SSP SP के बीच नहीं चलता, ये और नीचे तक जाता है।
हम्म। ठीक, श्रीधर पाठक जी।
उनके दोनों माने पुलिस विभाग के अन्य अधिकारियों और प्रशासन से जुड़े हुए अन्य अधिकारियों, SDM, city magistrate, ADMs और उधर CO, SP city, S P, SP R A, इनके बीच भी ये संदेश जाता है और उनमें दूरियां बनती चली जाती हैं।
जी। हम्म। ठीक है सर।
फिर लॉ एंड ऑर्डर आप नहीं कंट्रोल कर पाओगे, क्राइम नहीं कंट्रोल कर पाओगे।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये बहुत जरूरी है, शासन इसमें सख्त हो।
श्रीधर पाठक जी। जी, अ, तालमेल की कमी के कारण व्यवस्था खराब हो रही है सर, या व्यवस्था खराब होने के कारण तालमेल कम दिखाई दे रहा है?
नहीं, आपने जो बाद में कहा वही ज़्यादा ठीक है।
हम्म।
व्यवस्था में गड़बड़ी ये है कि सरकार को आए हुए डेढ़ साल हो गया है।
हम्म।
इस सरकार ने अभी तक किसको थानाध्यक्ष बनाया जाए, किसको ना बनाया जाए, इस बारे में कोई पॉलिसी डॉक्यूमेंट जारी नहीं किया है। सभी सरकारें इस तरह का काम करती रही हैं। उन्नीस सौ पचासी में श्री जी एन चतुर्वेदी जब डीजी यूपी हुआ करते थे, उन्होंने यह आदेश जारी किया था। उसके बाद कल्याण सिंह के समय में यह आदेश जारी हुआ और उसमें योग्यता, श्रेष्ठता, ज्येष्ठता, क्षमता, ये आलंकारिक शब्दों का उपयोग करके ये बताया गया कि किसको थानाध्यक्ष बनाया जाएगा।
हम्म।
अब स्थिति बदल गई है। अब सभी थानों के जो थानाध्यक्ष हैं वो इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी हैं, लेकिन बाद में उसमें और भी बदलाव आ गया। दो सौ थाने ऐसे हैं जिसमें हमारे डीजी साहब ने ये उचित समझा कि एक से दो नहीं, दो से चार इंस्पेक्टर तैनात किए जाएं। थानाध्यक्ष तो एक ही होता था, अब चार चार इंस्पेक्टर एक थाने पर तैनात होने लगे हैं जिनका काम भिन्न भिन्न है। तो इस बारे में गवर्नमेंट से, गृह विभाग से एक आदेश जारी होना चाहिए कि थानाध्यक्ष का काम क्या होगा, किसको थानाध्यक्ष बनाया जाएगा, कितनी सर्विस के बाद बनाया जाएगा।
हम्म।
जैसे कि किसी समय ये था कि सात साल की सर्विस के बाद थानाध्यक्ष बनाया जाएगा, लेकिन अगर इमरजेंसी हो तो डेढ़ साल की सर्विस वाले को भी थानाध्यक्ष बनाया जा सकता है।
हम्म।
लेकिन उस व्यक्ति को थानाध्यक्ष बनाने के बाद वो जो काम हुआ करता था उसके बाद उसे हटा दिया जाता था, क्योंकि उसको ना तो जीवन का और न ही विभाग का कोई अनुभव नहीं होता था। सात साल पर्याप्त समय होता है। अब पिछले दिनों सरकारों ने ये किया कि सात साल का जो सब इंस्पेक्टर होता है वो इंस्पेक्टर हो जाएगा। सात साल का सब इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर हो गया, वो कभी थानाध्यक्ष रहा नहीं। और जब इंस्पेक्टर हो गया उसके बाद आपने उसे किसी शहर कोतवाल बना दिया तो वो झगड़ा ही करता घूम रहा है सबसे।
हम्म।
वो झगड़ा कभी नीचे पहुंचता है, वो झगड़ा कभी ऊपर पहुंचता है। पूरे विभाग को बुखार हो गया है पिछले साल डेढ़ साल में।
हम्म।
तो
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए, इंस्पेक्टर और थानाध्यक्ष की जो तैनाती के मानक हैं वो बहुत पहले बनाए जा चुके हैं और आज भी वो मानकों के अनुसार ही तैनाती होती है। बात यहाँ ये है कि हम किस थाने में किस इंस्पेक्टर को तैनात करें, ये DM की जब तक अनिवार्यता ना हो जाए तब तक हम उस पर नहीं करते हैं। और उस पर अगर ज़रा सा भी DM असहमत हो तो क्या वो SSP को हटाने के लिए चिट्ठी लिख देगा? ये व्यवस्था गलत है। ये खाली पॉलिटिकल Posting वगैरह के चलते ये चीज़ें पनप रही हैं जिनको रोकने की ज़रूरत है। आप गाजियाबाद की DM बहुत अच्छी होंगी और गाजियाबाद के SSP बहुत अच्छे हैं, पर अगर वो आपस में लड़ते हैं तो प्रशासन को इन दोनों को हटा देना चाहिए। सीधी सी बात यह है, तभी हम आगे संकेत दे पाएंगे कि हम अनुशासन बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये अनुशासनहीनता या ईगो क्लैश के चलते अनुशासनहीनता हो रही है, इसको देखने की जरूरत है। अच्छा, और सवाल ये भी है कि गाजियाबाद और नोएडा में ही क्यों, पूरे उत्तर प्रदेश में और जिलों में कहीं विवाद नहीं होता है DM SSP के बीच में? यहाँ इसलिए होता है कि यहाँ जो भी थानाध्यक्ष बनता है वो किसी न किसी बड़ी अप्रोच से बनता है या कहीं ना कहीं उसका कोई पॉलिटिकल कनेक्शन भी होता है, कहीं कोई DM सहमत हो, कहीं कोई और बड़ा अधिकारी सहमत हो। तो ये जो Posting कार्य क्षमता के हिसाब को किनारे करके व्यवहार से होने लग जाती है, तब जाके इस तरह के विवाद खड़े होते हैं और ये विवाद कानून व्यवस्था के लिए खराब है।
पाठक जी। हम्म।
इस तरह के मामलों में जब भी विवाद होता है तो गवर्नमेंट आर्डर है कि जो संबंधित रेंज डीआईजी हैं वो उस समस्या को हल करेंगे और उनकी कही हुई बात अंतिम होगी। तो हाँ,
अब इस वाले मामले में देखिए, DM ने कहा कि साहब SSP हमारे साथ तालमेल नहीं कर रहे हैं, इन पर कार्रवाई की जानी चाहिए। SSP ने कहा कि साहब हम इनके साथ काम नहीं कर सकते। तो अब ये जब दो लोग एक साथ आपस में लड़ रहे हैं तो इनकी हम पंचायत करने की जगह इनकी जगह हम नए अधिकारी वहां पे पोस्ट करें।
बिल्कुल।
पंचायत से कोई रास्ता कानून व्यवस्था नहीं सुधरने की है। कानून व्यवस्था आप
अच्छा, एक, एक बहुत एक बहुत ही अहम पॉइंट यहाँ पर निकल कर आया है जिस पर चर्चा होनी जरूरी है, और वो है पॉलिटिकल एंगल। इसमें सियासी पहलू कितना देखते हैं आप सर, हरदेव सिंह जी?
देखिए, सियासी पहलू बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
सियासी इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा होने लगा है, खासकर थानाध्यक्षों की तैनाती में, किस थाने पर कौन हो, और जो पुलिस महकमा है या जो इंस्पेक्टर या जो थानाध्यक्ष बनने की स्थिति में है, थाना प्रभारी बनने की स्थिति में है, वो भी पॉलिटिकल अप्रोच करता है, वो लगवाता है कहीं ना कहीं से।
हम्म।
और पॉलिटिकल जो आका हैं वो DM के माध्यम से या सीधे कहीं एसपी SSP से बात करके और उस अधिकारी को, सब इंस्पेक्टर या इंस्पेक्टर को थाने का प्रभार देने के लिए कोशिश करता है। इससे व्यवस्था में व्यवधान उत्पन्न होता है। और अगर किसी कारणवश, मान लीजिए किसी ऐसे इंस्पेक्टर की स्थिति का परफॉर्मेंस ठीक नहीं है और उसको किसी अच्छे थाने में तैनात करने की बात की जाए और DM ने प्रभाव में आ गए, DM ने सिफारिश किया SSP से, एसपी से, उन्होंने कहा कि नहीं ये तो हम इसको तो नहीं करेंगे यहाँ, तो दोनों में टकराव बढ़ती है।
हम्म। हम्म।
ये केवल मामला है DM और एसपी SSP के बीच। अगर इनमें तालमेल अच्छा है तो एक दूसरे को कन्विंस कर सकता है कि देखो इसकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, इसको यहाँ रखना कदापि उचित नहीं है।
हम्म।
अगर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस आता है, आता है तो उसमें भी स्पष्ट बता देने की जरूरत है कि इसको, इसका काम, काम ठीक नहीं रहता और इसके रिकॉर्ड ठीक नहीं है, इसको वहाँ नहीं तैनात किया जा सकता। दोनों दशाओं में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है, लेकिन अगर उसके, उससे प्रभावित होकर DM या एसपी या SSP के संबंधों में खटास आ जाती है और प्रशासनिक व्यवस्था में व्यवधान उत्पन्न होता है, तब ये दिक्कत पैदा करने वाला मामला है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। ठीक है, तो कुल मिलाकर के जो मुझे समझ में आ रहा है पूरा मामला, तीन पहलू हैं इसके। एक तो ये कि ईगो क्लैश है अधिकारियों के बीच में, मैं छोटा वो बड़ा, इस तरह की बातें हैं जिसकी वजह से ये रिफ्ट देखा जा रहा है। दूसरा कि नियम जो है वो क्लियर नहीं है। अगर नियम क्लियर होते हैं जैसा कि पाठक जी कह रहे हैं तो शायद इसे रोका जा सकता था। और तीसरा सियासी दखल, ये भी एक बहुत बड़ा एंगल है जिसकी वजह से ऐसे मामले बढ़े ही हैं, पहले से घटे नहीं हैं। लेकिन इसका हल क्या है पाठक जी? अब कैसे आगे सरकार कदम बढ़ाए या अधिकारी कैसे डील करें एक दूसरे के साथ ताकि काम हो, विवाद कम हो?
सरकार को केवल दो काम करना है।
हम्म।
नंबर एक, इसे उत्तर प्रदेश पुलिस अधिनियम बनाना है, जिसके, जिसमें एक या एक से अधिक धाराओं में ये सारी चीज़ें कवर होती हैं।
हम्म।
सरकार ने पिछले 25 सालों से इसका ड्राफ्ट अपनी अलमारियों में बंद कर रखा है।
हम्म।
उसने क्यों नहीं बनाया ये तो सरकार जाने और गृह विभाग जाने।
और पुलिस विभाग को उसने छोड़ दिया है, वो अपना लड़ाई वड़ाई अपना करते रहते हैं। जब सरकार नहीं सुनती है तो लोग नेताओं के पास पहुंच जाते हैं।
हम्म।
आखिर भर्ती किस लिए किए हो उसको? किसी भी व्यक्ति को तुमने पाँच किलोमीटर तक दौड़ाया, उसको पंद्रह फुट तक ऊंचाई नापी, पंद्रह फुट तक उसको कुदवाया, उसके बाद रख दिया।
हम्म।
अब वो क्या करे, जब उसका चार्ज का टाइम आता है, जब अधिकारी नहीं सुनता, सरकार नहीं सुनती है, तो नेता पकड़ता है। क्या गलत कर रहा है इसमें?
ठीक।
नहीं नहीं, ये कोई सोल्यूशन नहीं है पाठक जी।
एक सेकेंड
यही सॉल्यूशन है।
नहीं नहीं, एक सेकंड, सोल्यूशन ये है कि जो थानेदारी तैनाती की है व्यवस्था है, उसको जो DM SSP ठीक से लागू नहीं कर रहे हैं, उसको देखने के लिए गृह विभाग बना हुआ है और उसको उसी वक्त हस्तक्षेप करना चाहिए, ना कि अखबारबाजी हो उसके बाद वो करे।
हरदेव जी, हरदेव जी, ठीक, ठीक है। छोटी सी टिप्पणी हरदेव जी से भी, आपको भी लगता है कि यही सोल्यूशन है?
हाँ देखिए देखिए ऐसा है, जो रेगुलेशन की बात पाठक जी कर रहे हैं, वास्तव में अगर पेंडिंग है तो उसको जल्दी से जल्दी उसको जारी कर दिया जाना चाहिए ताकि एक स्पष्ट गाइडलाइंस रहे और दोनों को एसपी, SSP और DM सभी को उसका पालन करना है।
जी। हम्म।
हम्म, सीधी सी बात।
दूसरा है कि जहां इंटरफेरेंस, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस या तैनाती न होने के कारण किसी के अंदर फ्रस्ट्रेशन है और वो पॉलिटिकल एंगल तलाशे, पॉलिटिकल मदद ले, वो उचित नहीं है।
हम्म।